jaya bachchan जीवनी। जया एक बॉलीवुड अभिनेत्री हैं। अपने पति के बाद जया ने भी राजनीति में कदम रखा। jaya bachchan अपनी राजनीतिक पारी की शुरुआत समाजवादी पार्टी से 2004 में की थी और तब से अब तक वह चार बार राज्यसभा सांसद बन चुकी हैं। जन्म 9 अप्रैल 1948, आयु छिहत्तर वर्ष, जबलपुर। जीवन साथी amitabh bachchan, विवाह 1973। पार्टी समाजवादी पार्टी। पुरस्कार Filmfare lifetime achievement award अधिक। ऊंचाई एक दशमलव पाँच सात मीटर। माता पिता Tarun Kumar Bhaduri, Indira Bhaduri. Jaya Bachchan net worth in rupees seven hundred and twenty nine point seven seven crore rupees. पृष्ठभूमि। 9 अप्रैल 1948 को जबलपुर के एक बंगाली परिवार में जन्मी jaya bachchan का पूरा नाम जया भादुरी बच्चन है। उनकी मां का नाम इंदिरा भादुरी और उनके पिता का नाम तरुण भादुरी था, जो कि एक लेखक के साथ पत्रकार और स्टेज आर्टिस्ट भी थे। शिक्षा। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा Saint Joseph Convent Senior Secondary School, Bhopal से पूरी की। 1966 में उन्हें एनसीसी का राष्ट्रीय स्तर का पुरस्कार मिला। इसके अलावा उन्होंने Film and Television Institute of India Pune में एक्टिंग का गुर सीखा और वह गोल्ड मेडल के साथ पास हुई। करियर। 15 साल की उम्र ही में उनका अभिनय करियर तब शुरू हुआ जब वह एक बंगाली फिल्म महानगर में नजर आईं। इसके बाद जल्द ही वह मुंबई आ गईं और उन्होंने कई हिंदी भाषा की फिल्मों में अभिनय किया, जिनमें जवानी दीवानी, उपहार, अनामिका, अभिमान, शोले, बावर्ची, चुपके चुपके और जंजीर जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्में शामिल हैं। सिलसिला 1981 में अपने पति अमिताभ के साथ काम करने के बाद वह लंबे समय के ब्रेक पर चली गईं। इसके अलावा उन्होंने शहंशाह 1988 की पटकथा भी लिखी, जिसमें उनके पति लीड रोल में थे। 18 वर्षों के लंबे ब्रेक के बाद जब वह दोबारा लौटीं तो उन्होंने फिर से कई ब्लॉकबस्टर फिल्में की, जिनमें से कभी खुशी कभी गम, हजार चौरासी की माँ, कल होना हो, लागा चुनरी में दाग आदि प्रमुख हैं। शादी। 3 जून 1972 को जया ने सदी के महानायक amitabh bachchan से शादी की और दो बच्चों अभिषेक और श्वेता की मां बनी। बेटी श्वेता का विवाह दिल्ली में कपूर परिवार के पोते उद्योगपति निखिल नंदा से हुई है और उनके दो बच्चे हैं, नव्या नवेली और अगस्त्य नंदा। जबकि जया के बेटे अभिषेक की शादी प्रसिद्ध अभिनेत्री ऐश्वर्या रॉय से हुई है।
दोनों की एक बेटी आराध्या बच्चन है। उनके पति amitabh bachchan का नाम अभिनेत्री रेखा के साथ भी जुड़ चुका है, जिसकी चर्चा आए दिन होती रहती है। परंतु वह इन चीज़ों के बारे में बात करना बिल्कुल भी पसंद नहीं करती हैं। पुरस्कार। फिल्मों में अपने दमदार प्रदर्शन के लिए उन्हें नौ बार फिल्म फेयर पुरस्कारों से नवाजा जा चुका है। साथ ही उन्नीस सौ बानवे में पद्मश्री से सम्मानित हो चुकी जया तीन बार आईआईएफए अवार्ड से भी सम्मानित हो चुकी हैं।